जी आपके कि यहां कौन सी समस्या है हमारे यहां स्कूल की सबसे बड़ी समस्या है जी और काफी विधायक लोग सांसद लोग आते हैं और यह अस्वासन दे करके चले जाते हैं लेकिन किसी ने बनाने की पहल नहीं थी जी यह समस्या कब से है यह समस्या करीब 4-5 साल से है जोप लगता है ठंडा के दिन में ठंडा लगता है ठंडा लगने से एक बच्चा पर तो उसको ठंडा मार दिया तो सुईदवाई करावे हम गरीब जी आपका बच्चा आपका बच्चा कर ठंड लगा जी ओ ठंड लगने के बाद क्या हुआ मदलपूर परखंड के छक्कन बिघागाओं में तीन बरसों से बिद्दाले भवन नहीं रहने के कारण फुले असमान में पेड़ के नीचे पढ़ते हैं गरीज संगदाय के बच्चे और कुछ सामला करना पड़ता है तो अमने बच गांते हैं इसे आचा पकल भी नहीं है जो पीने के पानी के लिए पानी भी और पीना होता है तो गौं में जाते हैं दूसरे के घर पीने के लिए तो इस समस्या समधान के लिए आपने कोई उपाय किये थे किसी पदा अधिकारी के पास में आपने इस बात को रखे हमारे बीयो है हमारी जो गुरु गोश्टी होती है तो उसमें हमने एक दूबार कहा हमारे जो सी आफिसी हैं उनसे भी हम बहुत बात कहते हैं जी सर हमें लोगों ने किया आप से समस्या के समधान के लिए बात के हैं बोले कि ठीक है इसका कोई देखा जाएगा सुनकर लेकिन अभी ते कोई उपाय नहीं हुगा कि अन्यान के दियाले कि समस्या था पहले नहीं था कि अट जब से इल्च हैं इसके वुए उसके वाघ चाहिए अटो इसले बींग सकता तो भी तो बंपनने के लिए म हमने के हैं रहे में रहे हैं वी बाति बंदे की पिर मामला प्रोसु से लह नाकर गहाnew streams इसमें जमीन देने सिंकार चले जो इसमें हम अब उठाए है कि मैं अपना जमीन इसमें दूँ और उसमें स्कुल गहुन बने जो यहां से बिद्धायक बनके जाते हैं लोग से बात रखी गई लेकिन सब लोग सुना और उसके बाद कोई अदमी इसको ध्यान नहीं दिया इस समुदाय की मांग है कि हमारे गाउं में बिद्धाले भवन हो ताकि हमारे कि यहां बच्चों को सिच्छा सही डंग से मिल सके यह वीडियो देखने वाले सन्रोध है कि यह वीडियो देख करके परखंड सिच्छा पदाधिकारी मदनपूर के मुवाइल नंबर 99,75,451 पर फोन कर दबाब बनाए ताकि यहां की समस्यास का समदान हो सके और छकन बिखागाउं में बिद्धाले की बन बने ताकि वहां की बच्चों को सिच्छा सही डंग से मिल सके मैं सुरेंदर सर्मा, ग्राम महवामा, जिल औरंगवाद, बिहार, इंडिया, नट के लिए